तो मैंने एक बड़े बच्चों में जो सबसे छोटा बच्चा है ना उसको सेलेक्ट किया है दिखाने के लिए। लेकिन भाई मीट वेट में फिर बता दूं आपको तेरह मन का बच्चा है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं Umair, welcome to Shah Cattle Market। हाजिर हूं एक नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। दोस्तों आज आपको बस जो शौक कराने वाला हूं, एक बच्चा ऐसा है जो प्रॉपर पॉइंटों में पूरा है, अच्छा बच्चा है, बड़ा बच्चा है मीट वेट का। शायद आपने पिछली वीडियो के अंदर ये बच्चा देखा हो, लेकिन आज इसका प्रॉपर शौक करवाऊँगा आपको मैं। अच्छा, मीट वेट में बात करूँ तो तकरीबन ग्यारह से तेरह मन के बीच का ये बच्चा है, बड़े स्ट्रक्चर का बच्चा है, अच्छा बच्चा है। तो मैं इसका आपको शौक कराता हूँ। अच्छा, मेरी लेफ़्ट साइड के ऊपर ना इससे बड़े बच्चे बने हुए हैं, लेकिन वजह यह है कि अभी उनकी तैयारी चल रही है। लेकिन मैंने सोचा कि आपको एक बच्चे का शौक़ लाजमी कराया जाए ताकि आपको पता चले कि किस नस्ल के किस तरह के बच्चे हैं। देखें माशाल्लाह से खूबसूरत बच्चे हैं, बड़े बच्चे हैं, पासों के अंदर ये बच्चा है। मीट वेट में फिर बताता चलूँ, मीट वेट में ऐसा होगा ग्यारह से तेरह मन के बीच। अच्छा, मीट वेट में हमेशा क्यों बताता हूँ पता है आपको? इसलिए बताता हूँ कि भाई मोबाइल के अंदर जो है ना अक्सर पता नहीं चलता कि बच्चा छोटा है या बड़ा है। तो मैं भाई मोबाइल से वीडियो बनाता हूँ, ज़्यादा जो है ना एक्सपेंसिव चीज़ें मेरे पास है ही नहीं। अगर आपने कभी सपोर्ट किया, अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह अच्छी चीज़ें ले लूँगा, जिससे आपको प्रॉपर अच्छी एचडी के अंदर जो है ना वीडियो बना के दिखाऊँ। तो आपको इस बच्चे का शौक़ कराता हूँ, इसकी खुसूसियात बताता हूँ। तो माशाल्लाह से जमशेद भाई ने ना बच्चा खोल लिया है भाई, अब आपको बच्चा दिखाता हूँ। देखें देखिए जमशेद भाई का कद कहाँ रह गया, वो बच्चे के जो है ना कद कहाँ है, तो अंदाज़ा लगा लें बच्चा कितना बड़ा होगा। बच्चा माशाल्लाह से पॉइंटों में पूरा है, दांतों के अंदर ना ये चार है। बस जमशेद भाई यहीं रखना माशाल्लाह। बस देखें, अब मैं आपकी खुसूसियात बताता हूँ। ये बच्चा बहुत बड़ा है ना अपने वजूद का, दांतों में चार है। जब सीज़न का टाइम होगा ना तो ये बनने वाले बच्चे हैं, अच्छी नस्ल के बच्चे हैं, देसी बच्चे हैं, बनने वाले बच्चे हैं भाई। तो ये दांतों के अंदर इस वक्त ये चार है और अल्लाह ने चाहा ना मीट वेट पे सत्रह अट्ठारह मन पे खड़ा होगा सीज़न के टाइम पे ना। माशाल्लाह से चेक कराता हूँ। अभी देखें इसके पास जो है ना आपकी आंखों के पास इसके पास से आपको डार्क नज़र आ रहे होंगे। इसकी वजह यह है कि इसको अभी पंच नहीं कराया गया है ना, क्योंकि अभी इसकी जो है ना गर्दन वगैरह बन जाए फिर जो है ना इसको पंच करवा देंगे। देखिए इसका बैक जो है ना लाइट ब्राउन है और उम्मीद है कि ये वक्त के साथ साथ जो है ना अपने जो पासे हैं आँखों के वो भी लाइट लाइट ब्राउन कर देगा। जोड़ों में मजबूत है बच्चा। आप जोड़ चेक कर रहे हैं माशाल्लाह से, बच्चे के पासे देखें, मैं हाथ लगा के दिखाता हूँ। देखें, ये देखें भाई, मेरा हाथ कितना सा लग रहा है, दिख रहा है आपको? तो सोचें बच्चे का वजूद क्या होगा। मोबाइल में मेरा हाथ कितना सा दिख रहा है। तो भाई ये माशाल्लाह से बच्चा है, इंतहाई खूबसूरत बच्चा है। ये इस वक्त जो ना फोर सेल के हिसाब से दांत में देखें भाई माशाल्लाह से चार दांत का है, साइडों के दांत छोटे हैं, एक दो तीन चार दांत। ये बच्चा माशाल्लाह से इस वक्त MAHARAJA CATTLE FARM के ऊपर मौजूद है और फोर सेल के हिसाब से है। अच्छा, बच्चे आपको थोड़ा सा मामूली सा गंदा दिख रहा होगा, देखें नीचे देखें, ये तमाम जो ना भालू मट्टी फैली हुई है ना, और इस वक्त मौसम ऐसा हो रहा है कभी ठंडा कभी गर्म। यहाँ पे जिस साइड पे इनका फार्म है ना उस टाइम पे मौसम जो है ना बहुत बदलता है। वजह यह है कि समंदर बिल्कुल करीब है यहाँ से, तो कभी ठंडा कभी गर्म मौसम होता है, तो बच्चों को इस वक्त नहला नहीं रहे। हाँ, कपड़ा वगैरह रोज़ रोज़ की बेसिस पे लगता है। भाई ये बच्चा माशाल्लाह से इसकी वॉक करा के चेक कराता हूँ आपको थोड़ी सी। तो देखें भाई माशाल्लाह बच्चे का वजूद देखें, अब आपको पता चल रहा होगा। देखें देखें भाई इसकी बैग वगैरह चेक करें माशाल्लाह से। ये देखें भाई ये ये बैग वगैरह चेक, तो ये बैग वगैरह आ गई, मैंने जूम करके आपको दिखाया था, पता नहीं आपको समझ आया होगा। ले आओ जमशेद भाई ले आओ। ये तमाम बच्चे हैं, इनका तो मैंने आपको शौक करवा दिया है पिछली वीडियो में। अच्छा, बड़े बच्चों का यार मना करा था मेरे को ना, वो मेरे पे अभी शौक नहीं कराना, लेकिन आप दिखाओ कि फार्म के ऊपर किस तरह के बड़े बच्चे हैं। तो मैंने एक बड़े बच्चों में जो सबसे छोटा बच्चा है ना उसको सेलेक्ट किया है दिखाने के लिए। लेकिन भाई मीट वेट में फिर बता दूं आपको, तेरह मन का बच्चा है, ग्यारह से तेरह मन के बीच में पकड़ लें, इस तरह का बच्चा है। तो ये इस वक्त MAHARAJA CATTLE FARM के ऊपर मौजूद है। अगर किसी भाई को नीड हो और पसंद आ रहा हो तो वो कांटेक्ट कर सकता है। ये देखें भाई माशाल्लाह से बच्चे की जो है ना बैग वगैरह गुलाइयाँ वगैरह चेक करें। मैं एक दफ़ा और हाथ रख के दिखाऊं आपको अंदाज़ा होगा। ये देखें भाई मेरा हाथ कितना सा लग रहा है, ये देखें, तो आप अंदाज़ा लगाएं बच्चा कितना बड़ा होगा। उम्मीद है भाई आपको बच्चा पसंद आया होगा। अच्छा मैं एक ऐसी दिखाता हूँ ना, देखें देखें और सिर्फ फोकस करिएगा ना, सिर्फ देखें। <laughs> तो भाई इतनी सी झलक दिखा सकता हूँ मैं आपको। बहुत अच्छे बहुत सुते हुए बच्चे खड़े हुए हैं, मीट वेट में ऐसे होंगे अट्ठारह मन उन्नीस मन के ना, और ख़ूबसूरती में भी आला है। या मुझे मना करा है भाई, मैं इसलिए नहीं दिखा रहा, आप ये नहीं समझिएगा कि मैं नहीं दिखा रहा। तो भाई ये बच्चा मौजूद है, अगर आपको पसंद आ रहा हो तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं ना। आप लोगों को ये अपडेट देनी थी, ये बच्चा दिखाना था। अच्छी और अच्छा अच्छा बच्चा है, नस्ल में पूरा है, नाफे में झालर में, फार्म पे पूरे ही होते हैं भाई नाफे झालर के और नस्ल के ना, बताने की ज़रूरत नहीं है। तो इस वक्त ये फोर सेल के हिसाब से अवेलेबल है। इसके साथ साथ एक दो तीन चार पाँच छः बच्चे इससे बड़े बच्चे हैं, जिसमें दो नुकरे बच्चे हैं, ब्लैक जट ब्यूटी है और पांडे फेस के अंदर हैं, बड़े बच्चे हैं। वो भी इस वक्त इस फार्म के ऊपर मौजूद है, लेकिन शौक नहीं करा सकता आपको माजरत के साथ, जिसकी चीज़ है उसने मना करा है तो भाई मेरी औकात क्या है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।